नमस्कार, VKBNews के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें। शिवसेना नेता sanjay raut शाम चार बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले हैं। इसके पहले mumbai में अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोगों के दस ठिकानों पर प्रवर्तन निदेशालय की टीम छापेमारी कर रही है। ये छापेमारी mumbai और आसपास के इलाकों में जारी है। तो mumbai पुणे एक्सप्रेसवे पर आज सुबह खंडाला घाट के खोपोली एग्जिट पर एक साथ छह गाड़ियां आपस में टकरा गई। हादसे में चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। आठ घायलों में से तीन की हालत गंभीर है। वहीं mumbai में संगीता नामक महिला ने कर्ज लेकर खुद का रेस्टोरेंट खोला है और आज लोगों के लिए प्रेरणा बन रही है। इसी बीच निजी कंपनियों से मिली भगत कर रेलवे को बाईस करोड़ रुपए से ज्यादा का चूना लगाने वाले आरोप में केंद्रीय जांच ब्यूरो ने आठ रेलवे अधिकारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। उधर mumbai के बोईसर में व्हाट्सएप स्टेटस को लेकर हुए दो परिवारों में मारपीट के बाद एक अड़तालीस वर्षीय महिला की मौत हो गई। प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
mumbai में अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोगों के दस ठिकानों पर प्रवर्तन निदेशालय की टीम छापेमारी कर रही है। ये छापेमारी mumbai और आसपास के इलाकों में जारी है। सूत्रों के मुताबिक अंडरवर्ल्ड के लोगों के अलावा इस रेड में maharashtra के एक बड़े नेता का नाम भी सामने आया है। ये रेड moneylaundering से जुड़ी है। हालांकि अभी तक ED का कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम की बहन हसीना पारकर के कई साल से बंद पड़े घर को भी ED की टीम खंगाल रही है। ताज़ा जानकारी के मुताबिक ED ने छोटा शकील का रिश्तेदार सलीम फ्रूट को हिरासत में लिया है। जल्द ही उसकी गिरफ्तारी हो सकती है। नब्बे के दशक में फरार हुए अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से जुड़े लोगों पर बड़े पैमाने पर moneylaundering में शामिल होने का आरोप है। कुछ दिन पहले केंद्रीय जांच एजेंसी को अंडरवर्ल्ड के पंजाब कनेक्शन के बारे में भी पता चला था। ये जानकारी सामने आई थी कि पंजाब में अस्थिरता फैलाने के लिए पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई अंडरवर्ल्ड का सहारा ले रही है। सूत्रों के मुताबिक अंडरवर्ल्ड से जुड़े लोग बड़े पैमाने पर mumbai से पंजाब पैसा पहुंचा रहे हैं। इसी महीने की शुरुआत में जांचकर्ताओं ने उन्नीस सौ तिरानवे ब्लास्ट के आरोपी अबू बकर को गिरफ्तार किया था। उनतीस सालों से फरार अबू को दाऊद का करीबी सहयोगी बताया जाता है। अबू को संयुक्त अरब अमीरात में गिरफ्तार किया गया था। शिवसेना नेता sanjay raut की प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले हुई इस रेड को भी इसी मामले से जोड़कर देखा जा रहा है। mumbai पुणे एक्सप्रेसवे पर मंगलवार सुबह भीषण सड़क हादसा हुआ, जिसमें चार लोगों की मौत हो गई। वहीं आठ घायलों में से तीन की हालत गंभीर है।
खंडाला घाट के खोपोली एग्जिट पर हुए इस हादसे में एक साथ छह गाड़ियां आपस में टकराई है। ट्रक और कंटेनर के बीच एक कार सैंडविच बन गई और सबसे ज्यादा क्षतिग्रस्त हुई। हाईवे पुलिस के मुताबिक दुर्घटना सुबह छह बज के चालीस मिनट पर एक्सप्रेसवे पर mumbai से पुणे की ओर जाने वाली लेन में हुई है। इस हादसे में दो ट्रक, एक कंटेनर, दो कार और एक टेम्पो आपस में टकराए हैं। मामले की जानकारी मिलने के बाद हाईवे पुलिस मौके पर पहुंची और सभी गाड़ियों को किनारे कर एक घंटे तक बंद रहे रूट को चालू करवाया। इस दुर्घटना में गौरव खरात, सौरभ तुलसी, सिद्धार्थ राजगुरु और एक अन्य की मौत हुई है। बताया जा रहा है कि हाईवे पर तेज रफ्तार से चल रहा कंटेनर टायर पंचर होने के बाद बीच सड़क में रुक गया। पीछे से आ रही स्विफ्ट कार अनियंत्रित होकर इससे टकरा गई, जिसमें सवार चार लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। कार को पीछे से तेज रफ्तार ट्रक ने टक्कर मारी और इसके बाद एक एक करके कार, टेम्पो और ट्रक की टक्कर हुई। हालांकि सबसे ज्यादा छोटी गाड़ियां ही क्षतिग्रस्त हुई हैं। घायल भी इन्हीं गाड़ियों में सवार थे। सभी घायलों को खोपोली नगर अस्पताल में एडमिट करवाया गया है। maharashtra सुरक्षा बल, एंजल रेस्क्यू टीम और खोपोली खंडाला हाईवे पुलिस मौके पर रेस्क्यू और बचाव कार्य में जुटी हुई है। मुश्किल घड़ी में हिम्मत ही साथ देती है। जिन्होंने इस मूल मंत्र को अपनाया, इतिहास गवाह है कि तमाम विपरीत परिस्थितियों के बावजूद वह सफल रहे। उन्हीं में से एक है mumbai की संगीता। ये महिला आज लोगों के लिए प्रेरणा बन रही है। अगर आप खाने पीने का शौक रखते हैं और इनसे जुड़ी चीजों को जानना चाहते हैं तो यकीनन संगीता की रसोई की कहानी आपके लिए ही है। दरअसल जब संगीता ने अपने सपने को उड़ान देने की सोची तो उनके पास महज 2500 रुपए ही थे। ऐसे में दोस्तों से कर्ज लिया और खुद का रेस्टोरेंट खोला। संगीता ने अपने इस रेस्टोरेंट को संगीता की रसोई नाम दिया। शुरुआत में रोटियां बेची और यहीं से शुरुआत हुई। बाद में उन्होंने एक टिफिन सर्विस खोली। टिफिन सर्विस से आगे बढ़कर अब संगीता एक वड़ा पाव स्टॉल और एक छोटा सा रेस्टोरेंट खोल चुकी हैं। संगीता ने रेस्टोरेंट में खाना बनाने के दौरान अपने हाथ पैर भी जला लिए थे, लेकिन वो बिल्कुल पीछे नहीं हटी और लगातार काम करती रही। अपने रेस्टोरेंट को खोलने में दोस्तों से जो उन्होंने कर्ज लिया था उसे वो चुका चुकी है। वहीं वो अपने रेस्टोरेंट में कई तरह के स्वादिष्ट व्यंजन और कई तरह की थालियां लोगों को परोसती है। संगीता ने जिस मेहनत के साथ अपने इस रेस्टोरेंट की शुरुआत की, आज उसके दम पर वो लोगों के लिए प्रेरणा बन चुकी है। कई टीवी चैनल्स और यूट्यूबर उनका इंटरव्यू ले रहे हैं। दूसरी तरफ उनके खाने को लोग काफी पसंद करते हैं। निजी कंपनियों से मिली भगत कर बिना जरूरत या ज्यादा कीमत पर सामानों की खरीदारी कर रेलवे को 22 करोड़ रुपए से ज्यादा का चूना लगाने के आरोप में केंद्रीय जांच ब्यूरो ने 8 रेलवे अधिकारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। जिन अधिकारियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है उनमें कुर्ला में तैनात तत्कालीन वरिष्ठ विभागीय इलेक्ट्रिकल इंजीनियर वेद प्रकाश भी शामिल है। मामले में आरोपियों से जुड़े 12 ठिकानों पर छापेमारी भी की गई, जिनमें कई अहम दस्तावेज बरामद किए गए हैं। छानबीन में खुलासा हुआ है कि कई मामलों में जेईएम पोर्टल के जरिए खरीदारी हुई है, लेकिन आरोपी जानबूझकर जरूरत के सामानों का नाम ऐसा लिखते हैं कि वह दूसरों को समझ में न आए और जिन कंपनियों से उनकी मिलीभगत है, वही इसके लिए टेंडर भरे। सीबीआई की प्राथमिक जांच में ये भी खुलासा हुआ है कि ज्यादातर टेंडर कुछ खास सप्लायर्स को ही दिए गए। कुल मिलाकर अधिकारियों ने निजी कंपनियों और सप्लायरों से मिलीभगत कर रेलवे को 22 करोड़ 60 लाख रुपए का चूना लगाया और बदले में उनसे घूस भी ली। वेद प्रकाश के अलावा मामले में कुर्ला के तत्कालीन assistant divisional electrical engineer Vijay Kumar सहित अन्य के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। व्हाट्सएप स्टेटस को लेकर हुए दो परिवारों में मारपीट के बाद एक 48 वर्षीय महिला की मौत हो गई। मामला mumbai से सटे पालघर जिले के बोईसर इलाके का है। मामले में पुलिस ने गैर इरादतन हत्या के आरोप में एफआईआर दर्ज कर एक नाबालिग को हिरासत में लिया है, जबकि उसकी मां, बहन और भाई को गिरफ्तार कर लिया है। विवाद तब शुरू हुआ जब शिवाजीनगर इलाके में परिवार के साथ रहने वाली 20 वर्षीय प्रीति प्रसाद नाम की लड़की ने अपनी 17 साल की नाबालिग पड़ोसी की तस्वीर के साथ एक व्हाट्सएप स्टेटस डाला। पड़ोस में रहने वाली लड़की को ये स्टेटस पसंद नहीं आया। इस पोस्ट से नाराज लड़की ने अपने परिवार के सदस्यों के साथ प्रीति से सवाल जवाब शुरू किए, जो विवाद और मारपीट में बदल गया। बीच बचाव करने पहुंची प्रीति की मां लीलावती देवी प्रसाद हमले में बुरी तरह जख्मी हो गई। उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया, लेकिन इलाज के दौरान उन्होंने दम तोड़ दिया। वारदात से नाराज लीलावती के घर वालों ने आरोपियों की गिरफ्तारी के बिना उनका अंतिम संस्कार करने से इनकार कर दिया है। बोईसर के प्रभारी पुलिस निरीक्षक सुरेश कदम ने बताया कि मामले में आईपीसी की धारा 304 के तहत एफआईआर दर्ज कर तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि नाबालिग आरोपी को सुधार गृह भेज दिया गया है। गिरफ्तार आरोपियों को कोर्ट में पेशी के बाद 15 फरवरी तक पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है।
राजद सुप्रीमो लालू यादव को फिर जेल जाना होगा। 950 करोड़ रुपए के देश के बहुचर्चित चारा घोटाले के सबसे बड़े डोरंडा ट्रेजरी से एक करोड़ रुपए के गबन केस में सीबीआई की विशेष अदालत ने लालू यादव सहित 75 आरोपियों को दोषी करार दिया है। वहीं उम्मीद की जा रही है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई आज केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा का रिजल्ट आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर सकते हैं। इसी बीच कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा है। पार्टी के वरिष्ठ नेता व पूर्व कानून मंत्री अश्विनी कुमार ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है, तो भाजपा के एक विधायक ने हद कर दी है। यूपी चुनाव के संदर्भ में उन्होंने आवेश में कहा कि जो लोग भाजपा को वोट नहीं करते उनसे कहूंगा कि योगी ने हजारों जेसीबी और बुलडोजर मंगवा लिए हैं। चुनाव के बाद ऐसे इलाकों को चिन्हित किया जाएगा जिन लोगों ने योगी जी को सपोर्ट नहीं किया है। उधर कर्नाटक में चल रहे हिजाब विवाद पर विवादित टिप्पणी करने वाले कांग्रेस नेता जमीर अहमद ने आखिरकार माफी मांग ली है। देश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
950 करोड़ रुपए के देश के बहुचर्चित चारा घोटाले के सबसे बड़े डोरंडा ट्रेजरी से एक पैंतीस करोड़ रुपए के गबन केस में मंगलवार को फैसला आ गया। सीबीआई की विशेष अदालत ने राजद सुप्रीमो लालू यादव सहित 75 आरोपियों को दोषी करार दिया है। वहीं 24 लोगों को बरी कर दिया गया है। सजा का ऐलान 21 फरवरी को होगा। राजद सुप्रीमो को कोर्ट की ओर से दोषी करार देते ही पुलिस ने हिरासत में ले लिया। इसके बाद उनके वकील ने जेल न भेजकर रिम्स में भेजने के लिए आवेदन दिया है। इस पर कोर्ट दोपहर दो बजे के बाद सुनवाई करेगा। बताया जा रहा है कि आज मंगलवार को कोर्ट ने तीन साल से कम वालों को सजा सुनाया है। लालू सहित दस लोगों की सजा अलग से सुनाई जाएगी। ऐसे में ये माना जा रहा है कि लालू को तीन साल से अधिक की सजा हो सकती है। इससे पहले चारा घोटाले के चार मामलों में लालू यादव दोषी करार दिए जा चुके हैं। अभी पहले के सभी मामलों में जमानत पर बाहर थे, लेकिन मंगलवार को कोर्ट के आए फैसले से उन्हें एक बार फिर से जेल जाना होगा। करीब 950 करोड़ रुपए की इस अनियमितता के मामले में सांड, बछिया समेत कई पशुओं को स्कूटर से हरियाणा से रांची लाने की बात सामने आई थी, जबकि सैकड़ों टन पशु अनाज भी स्कूटर और मोपेड पर ढोए गए। दरअसल घोटालेबाजों की ओर से डोरंडा ट्रेजरी से अवैध निकासी की गई थी। इसमें 400 सांड हरियाणा और दिल्ली से रांची लाने का बिल दिया गया था, पर जांच में वाहन नंबर स्कूटर और मोटरसाइकिल का निकाला।
सीटीईटी रिजल्ट का इंतजार आज खत्म हो सकता है। उम्मीद की जा रही है कि केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई आज केंद्रीय शिक्षा पात्रता परीक्षा का रिजल्ट आधिकारिक वेबसाइट पर जारी कर सकता है। रिजल्ट जारी होने पर अभ्यर्थी अपना परिणाम चेक कर सकेंगे। सभी सफल उम्मीदवारों को मार्कशीट उनके डिजी लॉकर अकाउंट में डिजिटल रूप में प्रदान की जाएगी। उम्मीदवार संप्रेषित क्रेडेंशियल्स का उपयोग कर अपनी डिजिटल मार्कशीट और पात्रता प्रमाण पत्र डाउनलोड करने में सक्षम हो सकेंगे। सीबीएसई ने की सीईटी आंसर की एक फरवरी को जारी की थी, जिस पर आपत्ति दर्ज करवाने के लिए चार फरवरी तक का समय दिया गया था। आपत्ति दर्ज करवाने की समय सीमा खत्म हो चुकी है। सीटीईटी आंसर शीट के पहले बोर्ड ने परीक्षा के क्वेश्चन पेपर और रिस्पांस शीट भी जारी की थी। सीटीईटी परीक्षा को पास करने के लिए किसी भी अभ्यर्थी को न्यूनतम योग्यता अंक हासिल करना आवश्यक है। सामान्य वर्ग के छात्रों को परीक्षा में कम से कम 60 प्रतिशत लाना जरूरी है। वहीं अन्य पिछड़ा वर्ग, अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजाति वर्ग के छात्रों के लिए यह न्यूनतम अंक 55 प्रतिशत है। बता दें कि सीबीएसई की ओर से यह परीक्षा साल में दो बार आयोजित की जाती है। इस परीक्षा को पास करने वाले परीक्षार्थी देश भर के केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय और आर्मी स्कूलों में शिक्षकों के पदों पर भर्तियों के लिए आवेदन कर सकेंगे। कांग्रेस को एक के बाद एक बड़े झटके लग रहे हैं। पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं पूर्व कानून मंत्री अश्विनी कुमार ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने अपना इस्तीफा कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को भेजा है। इसमें अश्विनी कुमार ने लिखा कि वह पार्टी से बाहर रहकर राष्ट्रीय मुद्दों पर बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। इसके अलावा उन्होंने पार्टी को धन्यवाद भी कहा। अश्विनी कुमार ने अपने इस्तीफे में लिखा कि इस मामले पर विचार करने के बाद मैंने यह निष्कर्ष निकाला है कि वर्तमान परिस्थितियों एवं अपनी गरिमा के अनुरूप मैं पार्टी के दायरे से बाहर रहकर राष्ट्रीय मुद्दों को बेहतर ढंग से पूरा कर सकता हूँ।
छियासी साल पार्टी से जुड़े रहने के बाद वह इस उम्मीद से पार्टी छोड़ रहे हैं कि स्वतंत्रता संग्राम द्वारा परिकल्पित लोकतंत्र के वादे को पूरा कराने में वह सक्रिय रूप से आगे बढ़ते रहेंगे। अश्विनी कुमार पंजाब से राज्यसभा सांसद थे। ऐसे में 2022 विधानसभा चुनाव से पहले उनका इस्तीफा देना कांग्रेस के लिए बड़ा झटका साबित हो सकता है। यह इसीलिए भी चौंकाने वाला है क्योंकि अश्विनी कुमार सोनिया गांधी के वफादार माने जाते थे। जी ट्वेंटी थ्री नेताओं के इस समय में भी उन्होंने सोनिया गांधी का बचाव किया था। वह मनमोहन सिंह के नेतृत्व वाली सपरंग सरकार में कानून मंत्री थे। कांग्रेस पार्टी की ओर से अभी तक अश्विनी कुमार के इस्तीफे पर कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। अश्विनी कुमार किसी और पार्टी का हाथ थामेंगे या नहीं, इस पर भी स्थिति साफ नहीं है। उत्तर प्रदेश में दो चरणों का मतदान हो चुका है। अब सभी की निगाहें तीसरे चरण की ओर हैं। ऐसे में इस चरण में भाजपा को बढ़त दिलाने के लिए बयानबाजी शुरू हो गई है, लेकिन भाजपा के एक विधायक ने ऐसा बयान दिया जिसकी आलोचना शुरू हो गई है। आरोप है कि उन्होंने अपने विवादित बयान में वोटरों के लिए धमकी भरे लहजे का प्रयोग किया। दरअसल टी राजा सिंह हैदराबाद के गोशामहल विधानसभा से भाजपा विधायक हैं। उन्होंने एक वीडियो जारी किया, इसमें वह कह रहे हैं कि यूपी में दूसरे फेज की पोलिंग हुई है, लेकिन कुछ इलाकों में बहुत ज़्यादा वोटिंग हुई। जो लोग योगी जी को पसंद नहीं करते वो भारी संख्या में घर से निकले और उन्होंने मतदान किया। टी राजा यही नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि जो लोग भाजपा को वोट नहीं करते उनसे कहूंगा कि योगी ने हजारों जेसीबी और बुलडोजर मंगवा लिए हैं। ये सभी यूपी की ओर से निकल चुके हैं। चुनाव के बाद ऐसे इलाकों को चिन्हित किया जाएगा जिन लोगों ने योगी जी को सपोर्ट नहीं किया। भाजपा विधायक ने हिंदुओं से अपील की कि वो तीसरे चरण में भरपूर मतदान करें और भाजपा को जिताएं। साथ ही कहा कि उत्तर प्रदेश में रहना है तो योगी योगी कहना होगा, नहीं तो यूपी छोड़कर भागना पड़ेगा। विधायक के इस बिगड़े बोल को लेकर अब राजनीतिक दल भाजपा पर हमलावर है। वो इस बयानबाजी को भुनाने की रणनीति पर लग गए हैं। वहीं भाजपा की ओर से ऐसे बयानों से एक बार फिर बचने को कहा जा रहा है। कर्नाटक में चल रहे हिजाब विवाद पर विवादित टिप्पणी करने वाले कांग्रेस नेता जमीर अहमद ने आखिरकार माफी मांग ली है। जमीर अहमद ने कहा था कि इस्लाम में हिजाब का मतलब है पर्दा और महिलाएं जब हिजाब नहीं पहनती तो उनके साथ दुष्कर्म होता है। उन्होंने ये भी कहा कि जब लड़कियां बड़ी होती हैं तो उन्हें हिजाब से अपनी सुंदरता को ढकना चाहिए। हिजाब पहनना जरूरी नहीं है, मगर यह सालों से चलन में है। वे केरल के राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान के उस बयान पर अपनी टिप्पणी कर रहे थे जिसमें उन्होंने कहा था कि कुरान में कहीं भी हिजाब प्रथा का जिक्र नहीं है। जमीर अहमद ने कहा था कि हिजाब का मतलब गौशा पर्दा होता है। लड़कियों और औरतों को हिजाब में रखा जाता है ताकि उनकी खूबसूरती ना दिखने पाए। महिलाओं और लड़कियों की सुंदरता को छिपाने के लिए उन्हें हिजाब में रखा जाता है। उन्होंने कहा कि आप देख रहे हैं कि हिंदुस्तान में दुष्कर्म की घटनाएं बढ़ती ही जा रही हैं।
इसकी वजह महिलाओं और लड़कियों को पर्दे में नहीं रखना है। महिलाओं को हिजाब में रखने का सिलसिला काफ़ी पुराना है। यह अनिवार्य भी नहीं है। जिसको पहनना है पहने, जिसे नहीं पहनना है ना पहने। यह आज से नहीं, वर्षों से है। अब सफाई में जमीर अहमद ने ट्वीट किया कि मेरा मानना है कि हमारे पूर्वजों ने महिलाओं की रक्षा के लिए बुर्का हिजाब को अनिवार्य किया था। मेरा बयान इसी विश्वास पर आधारित था।
यूक्रेन सीमा पर रूसी सैनिकों की हलचल तेज हो गई है। खुफिया रिपोर्ट का दावा है कि रूस ने इतनी बड़ी संख्या में सैनिकों को इकट्ठा कर लिया है कि वह यूक्रेन पर चारों तरफ से हमला कर सकता है, जिसकी शुरुआत कीव से होगी। वहीं भारत में चल रहे हिजाब विवाद में अब इस्लामिक देशों का संगठन ओआईसी भी कूद पड़ा है। तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा कि कश्मीर का अनसुलझा विवाद चिंता का विषय है और अगर ये मुद्दा जारी रहता है तो हमेशा दोनों परमाणु शक्तियों के बीच संघर्ष होने की आशंका कायम रहेगी। उधर कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने इमरजेंसी एक्ट लागू कर दिया है। इसी बीच दुनिया के सबसे बड़े रईस एलन मस्क ने पिछले साल नवंबर में अपनी इलेक्ट्रिक कार कंपनी टेस्ला के कुल पांच लाख चौवालीस हजार शेयर दान किए हैं। मस्क ने 19 से 29 नवंबर के बीच ये दान दिया है। दुनिया भर में मची उथल-पुथल के बीच इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानने के लिए बने रहिए आप हमारे साथ।
यूक्रेन सीमा पर रूसी सैनिकों की हलचल तेज हो गई है। खुफिया रिपोर्ट का दावा है कि रूस ने इतनी बड़ी संख्या में सैनिकों को इकट्ठा कर लिया है कि वह यूक्रेन पर चारों तरफ से हमला कर सकती है, जिसकी शुरुआत कीव से होगी। दावा यह भी किया जा रहा है कि पुतिन बिना किसी चेतावनी के यूक्रेन पर आक्रमण का आदेश देंगे। रिपोर्ट के अनुसार कई सिलसिलेवार हमलों का अनुमान लगाया गया है। इसका मतलब है कि रूस लगातार हमले करके सबसे पहले कीव पर कब्जा करेगा। जमीन पर मौजूद करीब 60 फीसदी रूसी सेना हमले के क्षेत्र में आ चुकी है। अधिकारियों ने चेतावनी दी है कि हमला किसी भी वक्त हो सकता है। रूस ने अपनी सेना को बेलारूस में भी भेज दिया है, जिसे वह संयुक्त युद्धाभ्यास नाम दे रहा है। इस अभ्यास की शुरुआत 10 फरवरी को हुई थी और माना जा रहा है कि ये 10 दिन तक चलेगा। पश्चिमी विशेषज्ञों का मानना है कि ये सिर्फ एक छलावा है। वास्तव में रूस ने उत्तरी सीमा से हमला करने के लिए अपनी सेना को बेलारूस भेजा है। मौजूदा अनुमान के मुताबिक करीब एक लाख तीस हजार रूसी सैनिकों ने यूक्रेन की सीमाओं को घेर लिया है। रूस के लड़ाकू विमान लगातार यूक्रेन सीमा के निकट गश्त कर रहे हैं। माना जा रहा है कि रूस शीघ्र ही काला सागर और अजव सागर में नौसेना अभ्यास भी शुरू कर सकता है। इन अभ्यासों को पश्चिमी विशेषज्ञ युद्ध की तैयारियों का हिस्सा बता रहे हैं, लेकिन ब्रिटेन और अमेरिका का कहना है कि शांति की उम्मीदें अभी भी बरकरार है और कूटनीति का रास्ता अभी भी खुला हुआ है। भारत में चल रहे हिजाब विवाद में अब इस्लामिक देशों का संगठन ओआईसी भी कूद पड़ा है। इस्लामिक सहयोग संगठन ने हिजाब विवाद, धर्म संसद और मुस्लिम महिलाओं को ऑनलाइन निशाना बनाए जाने की खबरों को लेकर टिप्पणी की है। संगठन के महासचिव हुसैन इब्राहिम ताहिर ने संयुक्त राष्ट्र से इन मामलों को लेकर जरूरी कदम उठाने के लिए अपील की है। इससे पहले पाकिस्तान और अमेरिका भी हिजाब विवाद पर टिप्पणी कर चुके हैं। ट्वीट में कहा गया है कि ओआईसी एक बार फिर भारत से आग्रह करता है कि मुस्लिम समुदाय के जीने के अधिकार की रक्षा करते हुए इसके सदस्यों के हितों की रक्षा और सुरक्षा सुनिश्चित करे।
साथ ही उनके खिलाफ हिंसा और नफरत जैसे अपराधों को भड़काने वालों और अपराधियों को न्याय के कटघरे में लाए। हालाँकि ये पहली बार नहीं है कि जब मुस्लिम देशों के इस संगठन ने भारत के आंतरिक मामलों पर टिप्पणी की है। इससे पहले भी ओआईसी कश्मीर पर जहर उगल चुका है। पिछले साल विशेष दूत यूसुफ एल्डोबे ने कहा था कि ओआईसी कश्मीर के लोगों के आत्मनिर्णय के अधिकार का समर्थन करना जारी रखेगा। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्रीज दुनिया भर के मुसलमान मुल्कों का रहनुमा होने का दावा करता है। 25 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में बने इस संगठन का पाकिस्तान संस्थापक सदस्य है। दुनिया में मुसलमानों की दूसरी सबसे ज्यादा आबादी वाला भारत इस संगठन का सदस्य नहीं है। पाकिस्तान शुरू से ही इस संगठन का उपयोग भारत के खिलाफ करता आया है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा कि कश्मीर का अनसुलझा विवाद चिंता का विषय है और दोनों देशों को अच्छे पड़ोसी की तरह वार्ता की मेज पर इस मामले का समाधान करना चाहिए। अगर ये मुद्दा जारी रहता है तो हमेशा दोनों परमाणु शक्तियों के बीच संघर्ष होने की आशंका कायम रहेगी। उन्होंने ये भी दोहराया है कि जैसे ही मेरी सरकार सत्ता में आई, पहला काम मैंने किया कि भारत से संपर्क किया और मैंने कहा कि देखिए, आप एक कदम हमारी ओर बढ़ेंगे तो हम दो कदम आपकी ओर बढ़ाएँगे। मैंने इसके लिए सभी कोशिशें की। द्विपक्षीय संबंधों को सामान्य नहीं होने के लिए विचारधारा को दोषी ठहराया, लेकिन भारत अपनी जिद पर अड़ा है। दूसरी तरफ भारत ने पाकिस्तान को स्पष्ट कर दिया है कि उसकी इच्छा इस्लामाबाद के साथ आतंकवाद, विद्वेष और हिंसा से मुक्त माहौल में सामान्य पड़ोसी की तरह संबंध स्थापित करने की है। भारत ने कहा है कि यह पाकिस्तान की जिम्मेदारी है कि वह आतंकवाद और विद्वेष मुक्त माहौल बनाए। भारत बार-बार स्पष्ट कर चुका है कि जम्मू कश्मीर देश का अभिन्न हिस्सा था और हमेशा रहेगा। इसमें किसी भी बाहरी देश की दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। बता दें कि जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटने के बाद से ही पाकिस्तान लगातार विश्व पटल पर भारत के खिलाफ जहर उगलता रहा है। वह कश्मीरियों के हक की आवाज उठाने का दावा करता है, लेकिन बलूचों को लेकर कोई बात उसे गवारा नहीं। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने इमरजेंसी एक्ट लागू कर दिया है। ट्रूडो ने एक कदम कोविड 19 महामारी प्रतिबंधों के खिलाफ चल रही ट्रक ड्राइवरों की नाकेबंदी और विरोध को संभालने के लिए संघीय सरकार को अतिरिक्त अधिकार देने के लिए उठाया है। कनाडा में 50 वर्षों में पहली बार इमरजेंसी एक्ट लागू हुआ है। ट्रूडो ने कहा कि अब ये स्पष्ट हो गया है कि कानून को प्रभावी ढंग से लागू करने की कानून प्रवर्तन की क्षमता के लिए गंभीर चुनौतियाँ हैं। इमरजेंसी एक्ट पुलिस को उन जगहों पर व्यवस्था बहाल करने के लिए और अधिक अधिकार देता है जहां सार्वजनिक सभा अवैध और खतरनाक गतिविधियों जैसे कि नाकेबंदी का गठन करती है। सरकार सीमा पार और हवाई अड्डों जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों को भी नामित और सुरक्षित कर रही है। ट्रूडो ने कहा कि इमरजेंसी एक्ट को लागू करने से सरकार को ये सुनिश्चित करने की भी अनुमति मिलेगी कि आवश्यक सेवाएं जैसे कि ट्रकों को हटाने के लिए रस्सा सेवाएं प्रदान की जाए। ये कदम कनाडाई लोगों को सुरक्षित रखने, लोगों की नौकरियों की रक्षा करने और हमारे संस्थान में विश्वास बहाल करने को लेकर है। इसके बावजूद प्रदर्शनकारियों ने गिरफ्तारी और जेल की धमकी को नजरअंदाज कर दिया और सप्ताहांत में शहर के केंद्रों में जमा हो गए हैं।
प्रदर्शनकारियों ने विभिन्न सड़कों पर तंबू, एक मंच, एक बड़ी वीडियो स्क्रीन और यहाँ तक कि एक हॉट टब भी लगाया है। इन सड़कों में वेलिंगटन स्ट्रीट भी शामिल है, जो संसद भवन और प्रधानमंत्री कार्यालय के सामने से गुजरती है। दुनिया के सबसे बड़े रईस एलन मस्क ने पिछले साल नवंबर में अपनी इलेक्ट्रिक कार कंपनी टेस्ला के कुल पाँच लाख चौवालीस हजार शेयर दान किए। मस्क ने 19 से 29 नवंबर के बीच ये दान किया। टेस्ला दुनिया की सबसे मूल्यवान ऑटो कंपनी है और उस समय कंपनी के शेयरों के भाव के हिसाब से ये राशि पाँच दशमलव चौहत्तर अरब डॉलर बैठती है। रिपोर्ट के मुताबिक टेस्ला ने US Securities and Exchange Commission को ये जानकारी दी है। हालांकि इसमें यह खुलासा नहीं किया गया है कि मस्क ने किस संस्था को ये दान दिया है। उन्होंने पिछले साल के अंत में 16.4 अरब डॉलर के शेयर बेचे थे। इसके लिए उन्होंने ट्विटर पर एक पोल भी कराया था और अपने फॉलोअर्स से पूछा था कि उन्हें टेस्ला में 10 फीसदी हिस्सेदारी बेचनी चाहिए या नहीं। उन्होंने साथ ही कहा था कि इस पोल का नतीजा जो भी रहे उन्हें शेयर बेचने ही है। मस्क ने पिछले साल कहा था कि उन्हें 2021 में 11 अरब डॉलर से अधिक टैक्स देना है। जानकारों का कहना है कि अगर मस्क टेस्ला के शेयर गिफ्ट करते हैं तो उन्हें टैक्स में इसका फायदा मिल सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि चैरिटी संस्थाओं को दिए गए दान पर कैपिटल गेन्स टैक्स नहीं लगता है। मस्क ने 2001 में मस्क फाउंडेशन की स्थापना की थी, जिसके पास 20 करोड़ डॉलर से अधिक के एसेट्स थे। मस्क दुनिया के सबसे बड़े रईस है और उनकी नेटवर्थ करीब 227 अरब डॉलर है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।